Hello friends, welcome to my channel green house. और आज का हमारा पौधा है गेंदे का पौधा, MARIgold का प्लांट। तो फ्रेंड्स, अगर आपके गार्डन में जो गेंदे का पौधा लगा हुआ है वो सूखने लग गया है, उसकी पत्तियों का जो कलर है वो बदलने लग गया है या फिर फूल छोटे आने लग गए हैं, तो आपको क्या करना है, आपके पौधे को आपको कैसे बचाना है, इसी टॉपिक पर आज का ये हमारा वीडियो है। जैसे ही मौसम बदलता है तो जो मौसम हमारे पौधे के फेवर में नहीं है, उसके सपोर्ट में नहीं है, तो पौधे के ऊपर कुछ चेंजेस आपको देखने के लिए मिलने शुरू हो जाते हैं। पौधा स्ट्रगल करता है खुद को बचाने के लिए मौसम के विपरीत। तो ऐसे में आपको अपने गेंदे के पौधे की केयर कैसे करनी है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है कि पौधा पूरी तरीके से ना सूखे। फ्रेंड्स, ये जो पॉट आप देख रहे हैं जिसमें ये फूल आ रहे हैं, इसके ऊपर लास्ट वीडियो मैंने आपके साथ नवंबर में शेयर किया था और तब से लगातार फ्लावरिंग हो रही है मेरे इस पॉट के अंदर और अभी भी फ्लावरिंग हो रही है। मौसम का असर हमारे पौधे के ऊपर हमको ज़रूर दिखाई देगा, चाहे आप कितनी भी कोशिश कर लें, हम मौसम को बदल नहीं सकते हैं। इसीलिए फूलों के ऊपर और पौधे के ऊपर इसका असर आपको ज़रूर देखने के लिए मिलेगा। लेकिन इस असर को आप कम कर सकते हैं, पौधे को आप बचा सकते हैं। और अगर आप ध्यान रखेंगे अपने गेंदे के पौधे का, तो आपका गेंदा का पौधा मार्च तक आपके गार्डन में बना रहेगा और मार्च तक ये फ्लावरिंग करता रहेगा। तो फ्रेंड्स, टिप्स नंबर वन, जो सबसे पहली चीज़ इस समय आपके दिमाग में आती है कि हमारे गेंदे के पौधे की जो पत्तियां हैं इसका कलर पर्पल कलर का क्यों हो रहा है, भूरे रंग का क्यों हो रहा है, या फिर पत्ते पीले रंग के क्यों दिखाई दे रहे हैं। ये होता है पत्तों में क्लोरोफिल की कमी की वजह से। जो पत्तों का हरा रंग है वो क्लोरोफिल की वजह से होता है, क्लोरोफिल पिगमेंट की वजह से होता है। पौधा अपने पत्तों में ही फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से खाना बनाता है जिसमें क्लोरोफिल बनती है, तो पत्तों का रंग हरा दिखाई देता है। लेकिन जैसे जैसे मौसम ठंड की तरफ जाता है, जो कि अभी दिसंबर ख़त्म हुआ है और जनवरी शुरू हो गया है, तो जो सर्दियां हैं वो एक्सट्रीम पर हैं, चरम पर हैं, तो इस समय मौसम का जो सीधा सीधा प्रभाव है वो पत्तों के ऊपर पड़ता है। दिन छोटे हो रहे हैं और रोशनी पौधों को इतनी अच्छी मिल नहीं पा रही है, अच्छी सनलाइट नहीं मिल पा रही है, जिसकी वजह से इनमें जो खाना बनाने का प्रोसेस है, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस है, वो स्लो होने की वजह से क्लोरोफिल की कमी हो जाती है। क्लोरोफिल की कमी होने से पौधे को एनर्जी चाहिए, उसको खाना चाहिए, तो जो पहले से क्लोरोफिल इनके पत्तों में पड़ा हुआ है वो शुगर में कन्वर्ट होने शुरू हो जाते हैं, जिससे कि पौधे की जो पत्तियां हैं वो आपको पर्पल कलर की, भूरे रंग की या फिर पीले रंग की दिखाई देनी शुरू हो जाती है। खाने की कमी की वजह से ही पौधे में ग्रोथ स्लो हो जाती है, जड़ें ग्रोथ करना कम कर देती हैं और इसीलिए आपकी जो पौधे की फ्लावरिंग है वो कम हो जाती है, कलियां भी कम बनती हैं। धूप कम मिलने की वजह से फूलों का साइज़ भी छोटा होना शुरू हो जाता है।
तो फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें मौसम की वजह से होता है। आपको ये जो पॉइंट है इसका आंसर मिल गया होगा। अब बात करते हैं कि हम इस समस्या को कम कैसे कर सकते हैं अपने पौधे के ऊपर। तो सबसे पहली चीज़ कि आप जितनी अच्छी धूप में अपने पौधे को रख सकते हैं उतनी अच्छी धूप में आप इसको रखें। आजकल कोहरे का टाइम है तो दिन में धूप भी नहीं निकलती है, लेकिन पॉट ऐसी जगह पे होना चाहिए कि जब भी दिन में धूप निकले तो धूप इसको मिल जाए। धूप निकलने से पौधा आपका फ्लावरिंग भी करेगा, ग्रोथ भी करेगा और इसके ऊपर कीड़े और फंगस कम लगेंगे। इसके साथ ही मिट्टी अगर सूखेगी तो मिट्टी में भी फंगस नहीं लगेगा। जो पौधे की मिट्टी है उसके अंदर पानी जमेगा नहीं, जिससे कि आपका पौधा पूरा का पूरा मरेगा नहीं, क्योंकि मिट्टी में पानी जमने की वजह से पूरा का पूरा पौधा हमारा सूख जाता है और मर जाता है। तो धूप सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है इस समय Marigold के प्लांट के लिए। जैसे कि ये वाला पौधा आप देख रहे हैं, ये बड़े पॉट में लगा हुआ है, मैं इसको इधर-उधर नहीं कर सकती, तो इसीलिए ये जो पौधा जहाँ पर लगा हुआ है इसको शाम की तीन चार घंटे की धूप मिल पाती है, तो पौधे के ऊपर ज़्यादा असर दिखाई दे रहा है मौसम का। लेकिन जो मेरे Marigold के पौधे छोटे गमले में लगे हुए हैं, जिनकी जगह को मैं आसानी से बदल सकती हूँ, उनको अच्छी धूप मिलने से पौधा अभी भी काफ़ी हेल्दी है। इसके ऊपर पत्तों का कलर भी बहुत ज़्यादा चेंज नहीं हुआ। बड़े पॉट के मुकाबले ये वाला पौधा मेरा ज़्यादा हेल्दी है और हरा भरा है। इसके बाद टिप्स नंबर थ्री, जैसे जैसे आपके गेंदे के पौधे के फूल सूखने शुरू हो जाएं, आप उनको तुरंत से अपने पौधे से निकाल दीजिए। अगर आपको इसके बीज स्टोर करने हैं, यानी अगले सीज़न के लिए आपको इन सूखे हुए फूलों को बचा करके रखना है, तो जैसे ही फूलों का जो कंडीशन है कुछ इस तरीके का हो, आप ऐसी कंडीशन में फूलों को तोड़ लीजिए। यहाँ पर जब आप फूल तोड़ेंगे तो जो बीज इसके अंदर मिलेंगे आपको वो मैच्योर होंगे और आसानी से उग जाएंगे अगले सीज़न में। इस सीज़न में उगाना मुश्किल है। आप देख सकते हैं ये जो मैंने अभी फूल तोड़ा सूखा हुआ, ऐसी कंडीशन में आपको फूलों को तोड़ना है अगर आपको स्टोर करके रखना है। एकदम ताज़े फूलों को अगर आप तोड़ेंगे तो उसके जो बीज हैं वो मैच्योर नहीं होंगे, तो इनको सुखा कर रखने का कोई फ़ायदा आपको नहीं मिलेगा। इनको अभी मैं तोड़ करके भी आपको दिखा देती हूँ कि जो इसके अंदर के बीज हैं वो बिल्कुल काले रंग के हो गए हैं, मैच्योर हो गए हैं। ये देखिए आप, कुछ इस तरीके के बीजों को ही आपको बचा करके रखना है। तो जैसी कंडीशन में मैंने आपको बताया है ऐसे ही जो फूल लगभग सूख चुके हैं उन्हीं को आपको तोड़ना है। मेरे पौधे ने नवंबर में ही फूल देना शुरू कर लिया था, तो मैंने काफ़ी सारे फूलों को पहले से ही तोड़ करके स्टोर कर लिया है। आपको मैं दिखा देती हूँ कि मैंने कितने सारे फूल तोड़ लिए हैं पहले से। ये देख सकते हैं आप, काफ़ी सारे फूलों को मैं तोड़ चुकी हूँ। अब इसको स्टोर करने का सही तरीका क्या है, जो फूल मैंने आपको बताए हैं वैसे ही फूलों को आपको तोड़ना है और फूलों को तोड़ने के बाद आपको इसको छाया में सुखाना है। अच्छे से छाया में सुखाने के बाद आप इसको किसी भी प्लास्टिक में बांध करके रख दो ताकि मॉइस्चर इसके अंदर ना लगे। अगर मॉइस्चर लग गया तो इसके अंदर फंगस लग जाएगा और बीज सारे के सारे ख़राब हो जाएंगे। अगले सीज़न तक आपके पास ये ग्रो करने के लिए नहीं बचेंगे।
अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि सूखने के बाद ये किस तरीके का हो जाएगा। आप देख सकते हैं सूखने के बाद कुछ इस तरीके का ये दिखाई देगा। जब ये इस तरीके से सूख जाए सारे के सारे आपके फूल, तभी आपको इसको किसी प्लास्टिक में बांध करके रखना है। गीले फूलों को आपको नहीं रखना है। फ्रेंड्स, सूखे हुए फूलों को इस समय गेंदे के पौधे से हटाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जो फूल हैं अगर पौधे के अंदर लगे रहेंगे तो पौधे की एनर्जी लेते रहेंगे। पौधे को जो खाना नई ग्रोथ करने के लिए चाहिए वो इन फूलों को बनाने के लिए, इनके बीजों को बनाने के लिए लगाता रहेगा पौधा, तो पौधा अपने आप ही सूख जाएगा। तो इसीलिए चाहे आपको स्टोर करना हो या ना करना हो, इन सूखे हुए फूलों को आप ज़रूर से अपने पौधे से हटा दीजिए। इसके बाद टिप्स नंबर फोर, आप इसकी वाटरिंग का ध्यान रखें, ओवर वाटरिंग ना करें। अगर आप बहुत ज़्यादा पानी डालोगे तो जड़ें ख़राब हो जाएंगी और आपका पौधा सूख जाएगा। तो पौधे को ख़राब करने के पीछे जो सबसे बड़ा कारण होता है वो यही होता है कि लोग बहुत ज़्यादा पानी डालते हैं और इस मौसम में जो जड़ें हैं इनकी ग्रोथ काफ़ी स्लो होती है। बहुत ज़्यादा जो पानी डालने की वजह से कभी-कभी टेम्परेचर जहाँ पर बहुत ज़्यादा कम होता है वहाँ पर पानी जम जाता है, तो पौधा एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है पानी को और एक्स्ट्रा पानी पौधे की जड़ों को गला देती है। तो मिट्टी को हमेशा आप हल्का सा मॉइस्ट रखो, कुछ इस तरीके से रखना है आपको, बहुत ज़्यादा सुखाना भी नहीं है, मिट्टी को बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं करना। जैसे कि ये मिट्टी आप देख रहे हैं, इसमें मैं आज वाटरिंग नहीं करूँगी, लेकिन कल जब इसकी परत थोड़ी सी सूख जाएगी तो इसके अंदर मैं पानी डाल दूँगी। और पानी की मात्रा भी आपको कम रखनी है, बहुत भर भर के पानी आपको पॉट में नहीं देना है। थोड़ा सा भी पानी अगर आप एक से दो दिन में अपने पौधे को दे दोगे तो पौधा हरा भरा बना रहेगा। पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पौधे को इस समय होती नहीं है, क्योंकि धूप ना निकलने की वजह से मिट्टी सूखती नहीं है। तो पानी का आप विशेष रूप से ध्यान रखें, क्योंकि पानी सबसे बड़ा वजह है आपके पौधे को पूरी तरीके से सुखाने के पीछे। अगर आपके एरिया में धूप हो रही है और आपके पौधे को अच्छी मात्रा में धूप मिल रही है तो आप इसके ऊपर दो तीन दिन के गैप पर पानी का स्प्रे कर दीजिए। इससे जो पत्ते हैं वो सूखते नहीं हैं और हरे भरे बने रहते हैं, क्योंकि मौसम इस समय बहुत ज़्यादा खुश्क होता है और टेम्परेचर कम होने की वजह से जड़ें अच्छे से पानी को ऊपर पहुंचा नहीं पाती हैं। तो अगर आप बीच-बीच में दो तीन दिन के गैप पर अगर धूप हो रही है तो पानी का स्प्रे कर देंगे तो पौधों की जो पत्तियां हैं उनमें मॉइस्चर बना रहेगा, तो पौधा आपका सूखेगा नहीं। लेकिन बहुत ज़्यादा पानी का स्प्रे आपको नहीं करना है। अगर पौधों के ऊपर कीड़े लग रहे हैं या फिर किसी भी तरीके का कोई फंगस लग रहा है तो आप बिल्कुल भी पानी का स्प्रे आपके पौधे के ऊपर ना करें। इसके बाद टिप्स नंबर फाइव, अगर आपके पौधे के ऊपर किसी भी तरीके का कोई कीड़ा लग रहा है तो आप बेकिंग सोडा का स्प्रे कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा को एक लीटर पानी में घोल करके आप स्प्रे कर दो तो काफ़ी हद तक कीड़ों से छुटकारा मिल जाएगा आपके MARIgold के प्लांट को। अब बात करते हैं हम खाद की कि हमें MARIgold के प्लांट को कितना खाद देना है इस समय। इस समय आपको MARIgold के पौधे को बहुत ज़्यादा खाद नहीं देना है। ऐसा ना करें कि आप बहुत ज़्यादा खाद इसके अंदर डालें। अगर आप बहुत ज़्यादा खाद इसके अंदर डालेंगे तो जड़ों की ग्रोथ बहुत स्लो होने से जड़ें प्रॉपर तरीके से खाद को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगी, तो आपका पौधा बहुत ज़्यादा खाद डालने से भी ख़राब हो जाएगा, उसके अंदर फंगस लग जाएगा।
तो आपको यहाँ पर क्या करना है, कुछ दो तीन चीज़ें हैं जो इस समय आपके पौधे की मिट्टी में होनी चाहिए। अगर ये चीज़ें आपके पौधे की मिट्टी में है तो आपका पौधा चाहे कितना भी ख़राब मौसम हो, इसके विपरीत हो, बचा रहेगा। इसके लिए जो तीन चीज़ें हैं, जैसे कि पोटाशियम, मैग्नीशियम और सल्फ़र की थोड़ी सी मात्रा आपके पौधे की मिट्टी में ज़रूर होनी चाहिए, यानी MARIgold की मिट्टी में ज़रूर होनी चाहिए। अगर पोटाशियम अच्छी मात्रा में है इसकी मिट्टी में तो ये ख़राब मौसम से भी लड़ लेगा और बचा रहेगा। पोटाशियम की कमी को पूरा करने के लिए आपको कहीं मार्केट में जाने की ज़रूरत नहीं है, मार्केट का कोई फर्टिलाइज़र डालने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए जो सबसे बढ़िया फर्टिलाइज़र है वो है प्याज का छिलका। प्याज का छिलका आपके घर में ज़रूर निकलता होगा, तो आप चार पांच प्याज के छिलकों को इकट्ठा करके रख लीजिए और आपके पास लहसुन के छिलके भी घर में ज़रूर निकलते होंगे। इन दोनों छिलकों को आपको लेना है। इन दोनों में ही बहुत अच्छी मात्रा में पोटाशियम पाया जाता है। इसके साथ ही इसके अंदर मैग्नीशियम और सल्फ़र भी मिल जाएगा। तो तीनों ही चीज़ें जो हमारे पौधे को इस समय चाहिए, पोटाशियम, मैग्नीशियम और सल्फ़र, ये तीनों चीज़ें ही इन छिलकों से मिल जाएगा। इस फर्टिलाइज़र को बनाना बहुत ही आसान है। बस एक दिन के लिए आप इसको पानी में भिगो करके रख दो। अगले दिन जो लिक्विड फर्टिलाइज़र बनेगा उसका इस्तेमाल हमको करना है। जो छिलके मैंने लिए हैं वो चार पांच प्याज के छिलके हैं और एक पूरा लहसुन, जो पूरा लहसुन होता है उसके सारे छिलके मैंने लिए हैं और इसको लगभग एक लीटर पानी में भिगो करके आपको रखना है। जो मैंने पानी लिया है, क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा है तो हल्का सा गुनगुना पानी मैंने लिया है, इससे जो भी न्यूट्रिशन है वो आसानी से पानी में घुल जाएंगे। एक दिन के बाद आपको कुछ इस तरीके का रिज़ल्ट मिलेगा। आपका फर्टिलाइज़र तैयार हो चुका है। अब इसको डालने के लिए आप इसको पहले छान लो। आप देख सकते हैं कि फर्टिलाइज़र का कलर बिल्कुल भी बदल गया है, बिल्कुल एक रेड कलर का पानी आपके पास तैयार हो गया, जो कि बेस्ट होममेड फर्टिलाइज़र है इस समय MARIgold के पौधे में डालने के लिए। और ये प्याज के छिलके और लहसुन के छिलके दोनों ही बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएंगे। सल्फ़र होने की वजह से ये पौधे को कीड़े और फंगस से भी बचाता है। इस लिक्विड को डालने से पहले थोड़ा सा और पानी डाल करके आप इसको डाइल्यूट कर लो, थोड़ा सा और पानी मिला लो आप इसको, बहुत ज़्यादा पानी आपको इसके अंदर नहीं डालना है। इसके बाद सीधा आप इस लिक्विड फर्टिलाइज़र को पौधे की मिट्टी में दे दो। फर्टिलाइज़र आपको बहुत ज़्यादा नहीं देना है, बहुत एक्सेस मत देना, आप थोड़ा थोड़ा फर्टिलाइज़र डाल,
जिससे कि नीचे तक मिट्टी गीली हो जाए।
जब पौधे की मिट्टी हल्की मॉइश हो या फिर सूखी हो तभी आपको इस लिक्विड फर्टिलाइज़र को डालना है। अगर मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली है तो आप इस फर्टिलाइज़र को मत देना। ये जो फर्टिलाइज़र है आपको 10 दिन में एक बार अपने MARIgold के पौधे को देना है, तो पौधे में पोटाशियम की अच्छी मात्रा बनी रहेगी, पौधा आपका नहीं सूखेगा। एक दूसरे तरीके से भी इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल हमें हमारे पौधे के ऊपर करना है, क्योंकि जो फर्टिलाइज़र है वो पत्तों से भी एब्जॉर्ब होते हैं, तो अगर आप इसका स्प्रे करोगे तो इसका रिज़ल्ट आपको डबल मिलेगा, पौधा ज़्यादा हेल्दी बना रहेगा।
इसके साथ ही इसके अंदर किसी भी तरीके का कोई कीड़ा या फिर फंगस पौधे के पत्तों के ऊपर नहीं लगेगा। ये एक नेचुरल फंगीसाइड और इंसेक्टिसाइड का भी काम करता है। तो फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ों का आप ध्यान रखिए, अपनी MARIgold की केयर करते रहिए और जो फर्टिलाइज़र मैंने आपको बताया है इसको आप ज़रूर डालो ताकि पौधे में पोटाशियम की अच्छी मात्रा बनी रहे। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।